नमस्कार मैं हूँ खुश्बू हजारे और आप देख रहे हैं खबर ठिकाना बेटी होने पर अब मिलेंगे सोने और चांदी के लौकेट जी हां ऐसा मध्यप्रदेश के बैतुल में देखा गया जहां पर नए साल के दिन 23 बेटिया हुई और जिन भी लोगों को ये बेटिया हुई है उन बेटियों को सोने और चांदी के लौकेट दिये गए हैं इससे उन बच्चियों के माबाप में बेहत खुशी है आपको बता दें कि ये मुहीम मध्यप्रदेश के बेतुल में शुरू की गई है ये मुहीम इसले शुरू की गई है ताकि जो भेदभा होता है लड़के और लड़की को लेकर कई बार हमने देखा है कि लड़की पैदा होने पर जो पैरेंस है वो उदास हो जाते हैं या फिर जो घरवाले हैं साससुर है वो नाराज हो जाते हैं कि हमारा घर का वंशज आगे कौन बढ़ाएगा लड़का होना चाहिए तो ऐसे में जिन लोगों को लड़की हुई या दूसरी बार भी लड़की हुई है उन्हें खुशी मनाने का हक है इस तरह का संदेश देते हुए मध्यप्रदेश के जेनरल हॉस्पिटल में इस बार ये लॉकेट्स बाटे गए हैं कई बार हमने देखा है कि लड़के और लड़की में फर्क किया जाता है और अभी भी कई लोगों की इस तरह की पिछडी सोच है इस जन्म को सेलिब्रेट किया गया और उन सबही को सोने और चांदी के लॉकेट्स दिये गए ये जARKीम सिर्फ ने साल के लिए ही थी और ये बताने के लिए थी जिए बैटी चन्म होने पर भी खुशी मनाने का उतिना ही अधिकार है जितना कि बेटे के जन्म पर ये मुहीम अ नहीं है यह बाते सोच कर लगता है कि वाकई में अभी भी हम बहुत चीजों में पीछे हैं हमें इन सब चीजों को छोड़कर इस तरह की सोच दिमाग से निकाल कर आगे बढ़ने की जरूरत है Celebration तब होना चाही है चब बेटिवे के लिए इस तरह की स्लोगन इस तरह की ऑफ़र्स इस तरह की योजनाई रखने की जरूरत ना पड़े क्योंकि बेटिव को भी इखल हमिले क्या आपको भी यह बात सही लगती है कॉमेंक सेक्शन में जरूर शेयर करें खबर ठिकाना में अभी के लिए बस इतना ही पलपल की अपडेट्स को हिंदी में जानने के लिए सब्सक्राइब जरूर करें हमारा चैनल खबर ठिकाना